बहुत स्वागत चुनाव इस देश के लिए किसी उत्साव की तरह है। मध्यप्रदेश की 6 सीटों पर 67% वोटिंग हुई है। पिछले बार इन सीटों पर 67% वोटिंग हुई थी। अब इस लिहाज से देखा जाए तो करीब 8% वोटिंग कम हुई। आखिर इस 8% वोटिंग कम के माइने क्या है। हम एक एक करके हर सीट का विशलेशन करेंगे। मध्यप्रदेश और 36 गड़ की जो एक सीट है कोशिश होगी सब का विशलेशन करें। हमारे साथ खास महमान जुडेंगे जो आपको वोटिंग परसेंटेज के घटने और बढ़ने के माइने बताएंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे मध्यप्रदेश की सबसे होट सीट छिंदवाडा की। छिंदवाडा ने घजब का कन्फूजन क्रियेट कर रखा है। छिंदवाडा में इस बार 89.18 परसेंट वोटिंग हुई। जबके बीते लोग सबसे चुनाओं में यानि 2019 में 82.39 परसेंट वोटिंग हुई। वोटिंग घटने को लेकर छिंदवाडा में इस अस्पंस बरकरार है। एक बात और भी है कि जीत के मार्जिन पर इसका सीधा असर पढ़ता है। वोटिंग के घटने और बढ़ने का जीत के मार्जिन पर सीधा असर पढ़ता है। बात मंडला की कर ली जाए यहाँ पर 72.49 परसेंट मद्दान हुआ। साल 2019 के लोग सफ़ा चुनाओं में 77.76 परसेंट वोटिंग यानि इस बार करीब 5 फीसद वोटिंग कम हुई है। कम वोटिंग हुई है। तो मंडला और चिंद्वाला की जो यह स्थितिया है वो आपने देखी। क्या इसके माइने हैं अब जरा उसे समझने की कोशिश कर ली जाए। जैन्त वर्मा साब बहुत-बहुत स्वागत है आपका और पहला सवाल सबसे पहले बाद छिंद्वाला की। वोटिंग ट्रेंड्स यहां के बाद इस तरह के रहे हैं इनका सीधा असर पड़ता है जीत हार के मार्जिन पर इस बार चिंद्वाला की स्थिक्यां क्या लगती हैं। देखे जो वोटिंग का परसंटेज कम होने का सामान नेता है तो लोग कह रहे हैं कि गर्मी बहुत थी जैसे जबलपूर में भी टेंपरेचर था और चिंद्वाला में भी टेंपरेचर काफी था तो गर्मी के कारण बहुत से लोग निकले नहीं हैं। जबलपूर में तो खास किये हैं। चिंद्वाला में भी यह हुआ होगा। तो इसमें ऐसा लगता है कि सामान नेता है जैसा कि मीडिया कवरेच था और जैसा सब लोगों का यहां सोचना था कि यह चुनाओ एक तरफा है। जो 400 पार भारती जंता पार्टी बोल रही हैं। और इसलिए यहां जबलपूर और चिंद्वाला में भी, चंद्वाला में तो वैसे सभी लोग ग..., मतलब भारती जंता पार्टी ने अपनी पृषी ताकत लगा दी थी वहाँ पे। तो सब लोग गये और 3% कम हुआ एं। 82 से 3% ले तो जब प्रतिशत कम होता है तो इसका मतलब यह है कि जो margin है जीत का वो कुछ घटेगा जीत का margin घटेगा और जो सत्ताधारी दल है उसके vote कुछ कम होते हैं ऐसा normally देखा गया है जब percentage कम होता है मुझे लगता है कि भारती जनता पार्टी का तो यह है कि सब जगत एक तरफा ही रहा जहां पे भी देखें कॉंग्रेस की जो बूत थी उनके जो agent बैठते हैं बाहर तो वहां भीड कम दिखती थी और यहां बहुत ज़्यादा महिलाओं का बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा महिलाओं ने वोट दिया शुरू से यहां लाइन लगी दिखती थी तो महिलाओं का थो तो उनसे कई से पूछा भी गया तो उनने का भई हमको तो जो पैसा आ रहा है 1250 तो हम तो उसी पार्टी को देंगे इस प्रकार से सोचना है यह जो पूरा का पू न्यूस एडिटर वो भी हमाई साथ जोड़े हुए हैं अभशेक इस से पहले जन्रेली हमने तर्म बनाये सथा विरोधी लहर एंटी इंकम्बेंसी फिर एक और टर्म आया वो था प्रो इंकम्बेंसी और ये भी नज़र आया कि वोटिंग बढ़ने के मानी हर बार ये ज़रूरी नहीं कि सत्ता विरोधी लहर ही हो इन सब के बीच क्या पॉलिटिकल स्थितियां आपको नज़र आती हैं जी अभी शेख बिल्कुल लगातार जागरुपता अभियान चला रहा है अच्छा खासा इसका बजट होता है कैंपेनिंग चलाए जाती है कई सेलिब्रिटीज को इसमें शामिल किया जाता है वोट परसेंटेज बढ़ाने के लिए तो अगर वोट परसेंट कहीं भी बढ़ता है तो इसको अब आप कोई मैंडेट से इसकी तुलना नहीं कर सकते हैं यह बिल्कुल जागरुपता से सीधा जुड़ा हुआ मामला है और जहां तक बस्तर की बात है तो बस्तर में तो हमेशा से अच्छी खासी वोटिंग होती रही है बस्तर के जो लोग है मुझे लगता है शहर के मद परसेंटेज अगर बस्तर में बढ़ता है तो इसका सीधा संबंद जागरुकता से है और लोकतंत्र में उनका विश्वास है क्योंकि तमाम नक्सली फर्मानों के बीच वो बाहर निकलते हैं वोटिंग करते हैं और अपना मद्दाता चुनते हैं वो कहीं ज्यादा वेयर है बाकी कहीं दूसरी जगा की मद्दाताओं से इसलिए भी क्योंकि अब आप जब बस्तर जाएंगे लोगों से बात करेंगे तो लोग अपने मन की बाद खुल कर आपको नहीं बताते हैं वो एक जो वोटर होते हैं टिपिकल वोटर विल्कुल उसी प्रकार के वोटर है कि व वोट परसेंटेज की पिछली बार से बस्तर में वोट प्रतिशत ब्यादा बढ़ा है यह बड़ी सफलता है लोगतंतर की लोगतंतर में उनका विश्वास है क्योंकि नक्सली फर्मान नक्सली घटनाओं के बीच में कोई दहशत में नहीं आया किसी भी प्रकार से पीछे वो उसी उत्साह के साथ बहुत भैनक गर्मी थी जहां पर वोटिंग हो रही थी वहां पर हालत लोगों की खराब थी इतनी भैनक गरमी थी लगी इस भाइकर तमाम मुश्केल रालातों के बीच भी वो अपने लोकतांतर अपने वोट को लेकर जागरुक है। रिपीड भी उन्हें किया गया और वोटिंग के जो ट्रेंड्स रहे। है कि यह जो वहां पर भी है महिलाओं ने जादा वोट किया और वो लाडली बहना जो थी वो सब का मतलब यह था कि वही हमको जो पैसा आ रहा है हम उसको वोट दे रहें। तो यह है कि भगन सिंग कुलस्ते का वो एक कॉंस्टिट्यूएंसी से विधान सभा का चुनाव हा रहे थे पर ऐसी इस बार कोई वेव जैसी नहीं देखी है। मतलब पहली बार हमने लोकसभा का ऐसा चुनाव देखा है जिसमें कोई वेव जैसी नहीं थी मतलब या तो अंडर करेंट रहा और या तो फिर ऐसा लगता ही नहीं था ना तो उसका प्रचार इतना ज्यादा था कहीं लगता नहीं था चुनाव के एक दिन पहले भी कि यह क महसूस किया करते थे हम खुद पत्रकारों के लिए यह किसी युद्ध जैसा हुआ करता था मैं आऊंगा आपके पास और और भी एनलेसस करेंगे लेकिन कुछ और सीटों के बारे में जरा मोटी जानकारियां दे दी जाए यह बात हो गई चिन्वारा और मंडला की इसे ले उन हत्तर दशमलों चार तीन परसेंट था जो पहले के मुकाबले करीम नौ फीसद तक कम है बीजेपी के तरफ से आशीष दुवे हैं कॉंग्रेस के तरफ से दिनिये शयाद हो हैं साल दो हजार नौ से बीजेपी के राकेश सिंग यहां से जीत दर्ज कर रहा है और पिछल के मुकाबले 14 फीसद कम यहां पर भी कैंडिडेट बदला गया है रीती पाठा का सदी छोड़कर वह विधायक बन चुकी है और लगातार जो जहन जी वह हमारे साथ बने हुए अब शेख हमारे जो वरिश सहोगी है वह हमारे साथ बने हुए उनके जरीय हम चतीज़ड को कर रहे हैं तो जहन जी मैं आपके पास आना चाहूंगा जबलपूर और सीधी को लेकर जबलपूर का हाला कि जब आपने शुरुआत में बाची शुरू हुए अपनी तब आपने का था कि गर्मी भी एक बड़ा फैक्टर है फिर भी जबलपूर को अगर और ज्यादे डिक अब बलके पिछले बार तो यह था कि शादियां भी ज्यादा थी उन दोरान अभी यहां पर शादियों का तो उतना तारीक नहीं थी पर यह जो वोट परसेंटेज कम हुआ है यह अधिकांश लोग कह रहे है अरे अब तो एक तरफा चुनाव है वो तो उनको मोदी जी का जीत नहीं है उनका तो वोट देने जाएं ना जाएं मतलब इस प्रकार का लोगों का यह मन था तो यह है कि विजय तो भारती जनता पार्टी के होगी मोदी के नाम पर वोट पढ़ रहे हैं सारे के सारे पर वो जो परसेंटेज है जो जीत का वो कुछ मुझे लगता है कम ह जे और सीधी का सीधी में एक और दिल्चास बात हुई कि यहां पर बीजेपी के बागी ही जो है वो थोड़ा बहुत तनाव पैदा कर रहे थे बीजीपी के लिए सीधी भी ऐसा कहा जा रहा है कि जो बहुत आसान फाइट लग रही थी वो अब नहीं रही और अब यह चेंज होते हैं तो यह है कि पिछला जो केंडिडेट था वो उतना उत्साह नहीं दिखाता है जबलपुर में भी चूंकि आशीश दुबे को लाया यहां पर यह पहले कभी विधायक भी निरे कुछ निरे और यहां के जो स्थापित भारती जंता पार्टी के नेता थे उन सिधी की भी है तो जो जिस प्रकार से बूत लेवल कारकरता काम करते थे पिछली बार जैसा किया था उस प्रकार का यहां दिखा नहीं और वो कहीं पे भी नहीं दिखा और सबसे बड़ी आश्चर की बात यह है कि सबसे ज़्यादा पॉलिटिकली अवेरनेस एदी में एग्रेसिव एग्रेसिव केंपेइनिंग से लेकर एग्रेसिव पॉलिटिकल जो तस्वीरें दिखी है वहीं से दिखती है खास तोर पर यूपी और बिहार से अभिशेक लगातार बने हुआ है अभिशेक वोटिंग ट्रेंड्स को लेकर क्या नज़र आ रहा है देखिए जो वोट प्रतिशद बढ़ा है उसको हम किसी मैसेज की ओर तो कनेक्ट नहीं कर सकते लेकिन जो वहां की सियासी फिज़ा है बस्तर की वो जो भी लोगों से बात हो रही है या मद्दाताओं के रुजहान को देखकर समझ में आ रहा है कि कड़ी टक कर वहां पर है कवासी लखमा एक तरफ जहां एक बड़े चेहरे के तौर पर कॉंग्रिस की तरफ से मैदान में थे सबसे जाना पहचाना चाहरा है बस्तर के अगर आदिवासी नेताओं की हम बात करें तो कवासी लखमा है और कवासी लखमा अपनी तमाम बयानों की वज़े से भी चर्च नहीं होगा उसके अलावा ग्राउंड लेवल पर भी बीजे पी ने तमाम ताकत वहां पर जो की बीजे पी बस्तर सीट हार चुकी है 2019 में इसलिए पूरी ताकत इस बार बस्तर में बीजे पी ने यहां पर लगाई है कवासी लखमा के साथ था कवासी लखमा अकेले प्रच लिटों का जरा एक अलिस देख लेते हैं और उसके बाद इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे शैडूल और बालाघाट की बात कर ली जाए शैडूल में इस बार हुआ है 63.73% मद्दान वहीं 2019 में यहां का 74.73% था वोटिंग परसेंटेज यानि पहले के मुकाबले 9% से ज 70.69 यानि पहले के मुकाबले 4% कम वोटिंग यहां पर हुई है अब बालाघाट में बार बार चहरा जो आपको नज़र आएगा वो बदला हुआ नज़र आएगा तो जैन जी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं अब हम बालाघाट और शैडूल के हमने आकड़े दिखाए हैं क्या आपको लगता है पहले शैडूल की बात कर लिए शैडूल में क्या नज़र आता है देखिए सबसे बड़ी बात जो इस बात देखी गई कि कॉंग्रेस के पास जितने भी मतलब जो सिश्टार प्रचारक आते हैं और उपर से जो केंपेन के लिए पैसा आता है वो नहीं उतना आपाया कॉंग्रेस का तो इसलिए दिखा नहीं प्रचार जैसा होना चाहिए व जिर्णी का जिस इस बात जजगे जीत होगी तो इसलिए भारती जनता पार्टी के भी प्रचारकों उन्हें लोगों ने इतना खर्च नहीं किया तो इसलिए ये प्रचार वैशा दिखा नहीं और लोगों का भी ये था कि जैसे बहुत सारे बुजर्गोंने का कि यह यह ले जाए और वोटिंग तो वोन लोग के पास कोई पहुचा भी नहीं की वही चलो तुम को अभी हम ले जाते हैं वोट दिलवा देते हैं करते हैं ऐसी इस्थिती थी तो यह लगता है कि मुझे लग रहा है कि यह जो परसंटेज हर जगह जो कम हुआ है इससे भारती जनता प सब्सक्राइब करते हैं तो लाभारती के पॉइंट आफ यू से लोगों ने वोटिंग की है कि यह लाभ हमारा बाद में भी कंटीनिव लाभ एक बड़ा फैक्टर रहा मैं आऊंगा आपके पास थोड़े वक्त की कमी है और अब बात हम बस्तर सीटकी कर लें 36 गड़के ए पिछले चुनाओं में 66.9% वोटिंग हुई थी यानि पहले के मुकाबले जादा वोटिंग हुई है अब शेक हमारे जो सहुगी हैं वो लगाता हमाई साथ बने हुए अब शेक क्या इस वोटिंग के माइने कैसे इससे देखा जाए मिल्कुल ललित सबसे पहले मैं अपडेट कर दूँ जो फाइनल परसेंटेज आया वोटिंग का वो 68.30 शुन्य आया है अभी जो थोड़ी देर पहले क्योंकि कई मद्दान दल जो रिमोट एरियास में होसे हैं वो आज वापस आया है तो यह फाइनल आकड़ा 68.30 पर जाक जाएगा हम सियासी समीकरण की बात कर रहे थे लोक सभा चुनाओं में कहीं भी लहर हो नहीं हो लहर बस्तर में लहर से ज्यादा तर लोग प्रभावित नहीं होते उनकी अपने मुद्दे होते हैं उनकी अपनी समस्या होती हैं उनका सोचने का अपना अलग धंग और तरीक कवासी लखमा कुंटा सीट पर बहुत बड़े नेता है पॉपलर है छह बार से विधायक है लेकिन मार्जिन उनका वहाँ पर इस बार भी थोड़ा कम हो गया था लगबग 2000 से कम से जीते हैं आपको बता दू बस्तर उप चुनाओ लोकसभा का एक बार कवासी लखमा लड़ चुके हैं 2011 में उसमें उनको हार मिली थी दिनेश कश्यप सामने भाजपा के वो लड़े ते और हारे थे तो विधान सभा में जीतना और लोकसभा में जीतना दोनों बहुत अंतर है एक बहुत खास पॉइंट जिस पर मैं आपको शंसिक्ट में बदा दू कि जो कावासी ल चित्र कोट जहां पर बीजेपी जादा प्रभावी वहां पर 75 प्लस वोटिंग हुई है तो यह भी आपको समझना होगा तो यह कहकर आपने जो है चार जून के लिए सियासी ताप एकदम बढ़ा दिया